हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। और ऐसा नहीं है कि आपको स्टार्टिंग की दो वीडियोस देखने के बाद में कोई भी सब्सक्रिप्शन चार्ज देना हो, क्योंकि यहाँ पे Magnet Brains चैनल पे आपको सारी चीज़ें, सारी पढ़ाई, चाहे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की हो या आपकी स्कूल की हो, सब कुछ आपको बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाया जाता है। कक्षा ग्यारहवीं संस्कृत व्याकरण में core + elective वाले बच्चों के लिए प्रत्यय का प्रकरण हमने उठाया है और इसमें अब हम आ चुके हैं स्त्री प्रत्यय पर। हमने आपको कृत प्रत्यय समझा दिए हैं, तद्धित प्रत्यय समझा दिए हैं, यानी धातुओं में जुड़ने वाले प्रत्यय हमारे कृत हो चुके हैं, शब्दों में जुड़ने वाले तद्धित हो चुके हैं और अब स्त्री प्रत्यय पर आ गए हैं। स्त्री प्रत्यय क्या होते हैं इनको हम थोड़ा सा समझ लें, तब इसके बाद में हम स्त्री प्रत्यय का जो एक प्रकार होता है टाप, उसको हम समझेंगे। किन्हीं शब्दों से जुड़ करके कोई पुल्लिंगवाची शब्द है, बस इतना समझ लीजिए कि पुल्लिंग शब्द को स्त्रीलिंग में बनाने के लिए टाप प्रत्यय जोड़ा जाता है। जैसे बालक हो गया, बालक हो गया बालिका, अज हो गया अजा, अश्व हो गया अश्वा। ठीक है, तो भाई क्या हो रहा है कि अश्व यानी घोड़ा और घोड़े से वो क्या बन गया, घोड़ी बन गया। ठीक है, क्या परिवर्तन हुआ, आ की मात्रा लगी कि नहीं हुई? बालक क्या बन गया, बालिका। ठीक है, बालक क्या बन गया, बालिका, अश्व बन गया अश्वा, अज बन गया अजा। ठीक है, तो यहाँ पर केवल हमें इतना याद रखना है कि स्त्री प्रत्यय वे प्रत्यय होते हैं जो पुल्लिंग को स्त्रीलिंग में बदल देते हैं, बस। ठीक है, अब यहाँ पे थोड़ी सी हमें ये, ये पता चल जाए कि भाई जो हम जो टाप प्रत्यय जोड़ रहे हैं वो जुड़ेगा कहाँ और क्या हमें उसमें परिवर्तन दिखाई देगा। तो कहते हैं अजादि गण में परिगणित पुल्लिंग शब्दों को तथा अकारांत आदि पुल्लिंग शब्दों को स्त्रीलिंग बनाने के लिए प्रायः टाप प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है। अब लिखा है अजादि गण, तो अज का अर्थ होता है बकरा, यानी बकरा हो गया, भेड़ हो गया, मेढक हो गया, चूहा हो गया, मूषक हो गया, चटक हो गया, ये सभी अजादि गण में गिने जाने वाले होते हैं, पुल्लिंग शब्द होते हैं। इनमें जुड़ सकता है टाप प्रत्यय। अकारांत जो पुल्लिंग शब्द होंगे उनमें भी जुड़ सकता है। और क्या होता है, टाप प्रत्यय जब जुड़ता है तो वो उन पुल्लिंग शब्दों को स्त्रीलिंग में बदल देता है। अच्छा, टाप में होता क्या है प्रत्यय, क्या टाप ऐसे ही जुड़ जाता है? क्या अज अज लिखा हुआ है और उसमें टाप जोड़ने तो अज टाप बनाएंगे क्या हम? नहीं, बिल्कुल नहीं बनाएंगे। यहाँ पे जो टाप प्रत्यय है उसके ट और पा का हो जाता है लोप, बचता है केवल आशीष। यानी अगर आप इसको वर्ण को विच्छेद करके देखें तो इसमें ट, आ, प, ये बना हुआ है। तो इसमें से टा को हटा दीजिए, पा को हटा दीजिए, बचा क्या आ, यानी अज में लेके हमने आ जोड़ दिया तो ये क्या बन गया हमारा अजा। क्या बन गया? अजा। अश्व बन गया अश्वा। तो ये होता है हमारा क्या? टाप प्रत्यय, जो कि अकारांत शब्दों में किन की बात करी जा रही है, बाकी और और जो ई से अंत होने वाले हैं, ई से अंत होने वाले उनकी नहीं, अजादिगण में गिने जाने वाले और अकारांत पुल्लिंग शब्दों में उनको स्त्रीलिंग बनाने के लिए इसका प्रयोग किया जाएगा। जैसे अज में टाप जोड़ा तो क्या हो गया? अजा। एडक यानी भेड़ हो गई। इसमें आ जोड़ा तो क्या हो गया? एडका। कोकिल, तो उसमें कोकिल में टाप जोड़ा बन गया कोकिला। चटक हो गया चटका, कोकिल यानी कोयल, चटक यानी चिड़िया। बाल हो गया बाला, मूषक हो गया मूषिका। यहाँ पे अब देखिए, यहाँ पे मूषक जो मूषिका हुआ है वो अलग, हम थोड़ा अलग एक उसमें बताएंगे क्योंकि इसके अंत में अक जुड़ रहा है। भाई कई ऐसे भी हमारे शब्द आते हैं जिनमें हमें अक बीच में पीछे दिख जाए, इसको हम अलग, इसको अलग कर दिया है, बाकी के अभी देखते जाइए। वैश्य हो गया वैश्या, ठीक है। अभी ये अक का भी एक हम आपको नियम बताएंगे, क्योंकि यहाँ पे देखिए आपको देखे ना कि ई की मात्रा का आगमन हुआ है, तो ऐसे ई की मात्रा का आगमन जहाँ पर होगा उनको हम अलग बता देंगे। लेकिन अभी आप हम केवल जहाँ पे बड़े आ की मात्रा जुड़ रही है उनको देखते जाएंगे। क्षत्रिय हो गया क्षत्रिया, अश्व हो गया अश्वा, कनिष्ठ हुआ कनिष्ठा, कृपण हुआ कृपणा, ज्येष्ठ हुआ ज्येष्ठा, मंद हुआ मंदा, वत्स हुआ वत्सा, शूद्र हुआ शूद्रा, सभी में बड़े आ की मात्रा जुड़ रही है। अब देखिए अकारांत शब्द और कौन से होते हैं भाई, वो तो पुल्लिंग वाले हो गए थे, हो गए थे नहीं। और अकारांत पुल्लिंग शब्द कौन से होते हैं, जैसे अनुकूल तो हो गया अनुकूला, कृश हो गया कृशा, चपल हो गया चपला, चतुर हो गया चतुरा, दीन हो गया दीना, प्रतिकूल हो गया प्रतिकूला, मध्यम हो गया मध्यमा। ये कोई जानवर नहीं है, नहीं है ना, लेकिन ये शब्द तो अकारांत है और पुल्लिंग भी है, तो उनका स्त्रीलिंग बन रहा है। विशेषणवाची शब्द जो होते हैं ना भाई, कह दिया सरल है, ये भाषा सरल है, तो भाषा की भाई अगर कहा कि पाठ सरल है तो हम कहेंगे पाठ सरल, और कहेंगे कविता सरल है तो कविता के लिए आया जाएगा कविता सरला, ठीक है। यानी विशेषण भी अगर आप बना रहे हो तो आपको क्या करना पड़ता है भाई, श्वेत कहा जाता है। जैसे देखिए मान लीजिए कि हमारे सामने विशेषण विशेष्य बनाने के लिए आते हैं तो क्या लिखा हुआ होता है, ये लिखा है अश्व। अब अश्व की विशेषता है कि वो कैसा है, हमारा श्वेत है। अब ये तो भाई हमारा क्या हो गया, जीव जंतुओं में प्राणी है, ये तो प्राणी है। अब लेकिन श्वेत ये तो सफेद है, ये क्या है? ये तो सफेद है, रंग है ये तो, लेकिन है तो ये भाई कैसा, क्योंकि अश्व पुल्लिंग था तो उसका जो रंग था, उसकी जो विशेषता भी थी वो भी पुल्लिंग में ही बनाई गई। ऐसे ही भाई यहाँ पे टाप प्रत्यय ऐसे ही हमारे अकारांत शब्दों में जुड़ता है। जैसे यहाँ मान लीजिए कि अश्व को हमने घोड़े को टाप प्रत्यय जोड़ करके क्या बना दिया, यहाँ पे अश्वा बना दिया। क्या बना दिया? अश्वा। तो उसके साथ में जुड़ने वाली जो भाई विशेषता है उसमें भी श्वेत में भी हमें टाप जोड़ना पड़ेगा और हम उसको बनाएंगे श्वेत, हमारा हो जाएगा श्वेता। तब ये सफेद कोई भाई जीव जंतु नहीं है, कोई पुल्लिंग कोई पुरुष जाति का बोध कराने वाली कोई जीव जंतु नहीं है, लेकिन फिर भी ये शब्द तो है और किसकी, किसी जीव जंतु की ही विशेषता बता रहा है कि नहीं बता रहा है। तो इस प्रकार से ये हमारे कुछ अकारांत जो शब्द होते हैं जो विशेषण का भी काम करते हैं उनमें भी टाप प्रत्यय जोड़ दिया जाता है। जैसे आपके सामने ये आपके उदाहरण हम आपको बताते रहे हैं। जैसे चपल कहें, चंचल कहें, तो ये क्या हो जाएगा? चंचला। क्रूर हो जाएगा क्रूरा, ठीक है, क्रूरा बालिका, क्रूर बाल, बा, क्रूर बाल, क्रूरः बालकः, और स्त्री के लिए है तो कहेंगे क्रूरा बालिका। तरल है तो तरला, दक्ष हो, दक्ष बालकः दक्षा बालिका, प्रथम बालकः प्रथमा बालिका। वक्र, अब वक्र यहाँ पे कुछ भी दिख रहा है, वक्र मार्ग दिख रहा है तो हम कह देंगे वक्र मार्ग। और भाई कोई टेढ़ी कोई स्त्रीलिंगवाची शब्द दिख रहा है तो उसके लिए वक्रा आ जाएगा, ठीक है। अब रेखा जैसे लिखी हुई तो क्या, क्या कहेंगे हम? वक्रा रेखा, क्योंकि रेखा कैसी होती है? आकारांत हो जाती है। अब विशेष यहाँ पे देख लीजिए कि कुछ शब्द अजादिगण में ना होने पर भी उनके उनके साथ में क्या होता है, टाप लग जाता है, है ना। ये अब आचार्य हैं, ये अजादिगण में थोड़ी ना आ रहे हैं, अज पशु पक्षी थोड़ी ना है। आचार्य कौन है बताइए? आचार्य तो व्यक्ति है कि नहीं है? तो ये क्या क्या हो जाएंगे? आचार्य ना होने पर भी उनमें उनको टाप प्रत्यय बनाने के लिए, हम उनको स्त्रीलिंग बनाने के लिए टाप जोड़ देंगे। जैसे शिक्षक शिक्षिका हो जाते हैं, लेकिन शिक्षक में अक जुड़ता है, उसका नियम हमारा अलग होगा। उपाध्याय उपाध्याया होगा, लेकिन है कुछ नहीं, इतना सा है बस। ये जो तीसरा नियम है जो अक वाला हम बार बार आपको बोल रहे हैं वो क्या है कि अकारांत शब्द हो लेकिन उन अकारांत का अंत अक से हो रहा हो, इनके अंत में अक जुड़ा हुआ हो। जैसे अभिवावक, गायक, चालक, धावक, नायक, पाठक। अब कहेंगे हमें तो यहाँ वक से अंत, अंत दिख रहा है, आप कहोगे यक से दिख रहा है, इसमें तो लक से दिख रहा है। आप कहेंगे यहाँ तो वक लिखा है, यहाँ यक है, यहाँ तो ठक है, तो इसमें अक कहाँ पर है? तो अभी हम आपको दिखाई दे रहा है कि कहाँ पे है। चलिए गायक को तोड़ ले, तो गा अंत तोड़ना है ना, तो गा को हमने नहीं तोड़ा, इन दोनों को तोड़े लेते हैं। तो या में से आ निकालो और क में से अंत निकालो भाई, तो क्या बन गया? अक हमें मिल गया कि नहीं मिल गया?
यहाँ देखिए चालक को तोड़िए तो ल में से आ निकला तो अक मिल गया हमें कि नहीं मिल गया। फिर धावक में से निकालो तो व में से अ निकालिए और का हो गया तो क्या हो गया, अक दिख रहा है कि नहीं। कह रहे जिन शब्दों के अंत में अक होता है तो जब उनको स्त्रीलिंग बनाया जा रहा हो तो आप क्या करेंगे, आप उस उपधा में, उस उपधा में, उपधा क्या होता है भाई, अंतिम शब्द है उसके पहले वाला, बिल्कुल जस्ट पहले का जो वर्ण होगा उसमें आप ई लगा देंगे। अक को क्या कर देंगे, एक कर देंगे। जो अक है यानी अब मान लीजिए ये हमारे सामने क्या लिखा था, गायक, तो ये हो गया गा य और ये हो गया अ अक, इतना हो गया। अब ये जो अ होगा वो ई में बदल जाएगा, अ जो होगा वो ई में बदल जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, गा य में ई जोड़ेंगे हो गया ई और ये हो गया गायक, और टाप प्रत्यय लगाया सो वो क्या हो जाएगा, गायिका, क्योंकि टाप का आ इसमें आके जुड़ जाएगा, तो क्या बन जाएगा, गा ई और का में आ जोड़ा तो बन गया गायिका, नायक बन गया नायिका। तो जो ई जुड़ेगी, ई आएगी, वो कहाँ आएगी, का से पूर्व, का के पूर्व में, का की उपधा में। तो ध्यान रख लीजिए, ये लिख रहे हैं जैसे लिखा है हमारे सामने नायक, क्या लिखा है, नायक, टाप प्रत्यय जोड़ना है तो अक दिख रहा है तो हम क्या कहेंगे, का के पहले हम ई लगा दें तो ना यह हो जाएगा ये और ये हो जाएगा क, और टाप का आ जुड़ जाएगा तो ये हो जाएगा हमारा नायिका। ठीक है, तो ये जो अक वाली जो बात थी वो इसीलिए बताई जा रही थी। अब जैसे देख लीजिए बालक होता है, बालक अक होता है इसके अंदर के नहीं, छुपा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसमें ल के जो क है उसके पहले वाला जो हमारा वर्ण है उसमें ई का आगमन कर देंगे और टाप का आ जोड़ दे देंगे, तो हो जाएगा हमारा बालिका। ठीक है, क्या बन गया, बालिका, पाठिका। अब देखिए और देखिए, बालक हो गया बालिका, मालिक हो गया मालिका, याचक हो गया याचिका, वाचक हो गया वाचिका, शायक हो गया शायिका, स्थापक हो गया स्थापिका, साधक हो गया साधिका। सभी में क्या हो रहा है भाई, इसमें तो पहले से ई है तो हमें कुछ करना ही नहीं है, जिसमें नहीं है उनमें का के पहले वाला जो वर्ण है उसमें हमें क्या कर देना है, छोटी ई लगा देनी है और सभी में बड़े आ की मात्रा लगा देनी है। ये उसी परिस्थिति में होगी जब अंत में अक दिख रहा होगा, जैसे मूषक मूषिका बना था, ठीक है ना। घातक घातिका, दायक दायिका, नाशक नाशिका, पालक पालिका, पाचक पाचिका, मूषक मूषिका, मादक मादिका, वादक वादिका। ऐसे श्रावक श्राविका, सूचक सूचिका, और संहारक संहारिका, ठीक है। तो ये इतना सा है टाप प्रत्यय जो बस पुल्लिंग शब्दों को स्त्रीलिंग में बदलता है। ज़्यादा कोई इतना बड़ा नहीं है कि कठिन नहीं है कि हमें आए नहीं। और भी स्त्री प्रत्यय होते हैं, उनको हम अगले वीडियो में सीखेंगे, ठीक है। एक एक करके सीखेंगे तो याद बनी रहेंगी, सारी चीज़ें एक साथ सिखाई जाएंगे तो भूल जाएंगे आप, ठीक है ना। चलिए, अच्छा ये सब कहाँ पे मिलने वाले हैं ये बताइए। यूट्यूब पे मिल जाएंगे आपको, गूगल टैब पे जाना है तो Magnet Brains की वेबसाइट पे मिल जाएंगे, और प्ले स्टोर में से डाउनलोड कर लेते हैं तो आपको हमारी एप्लीकेशन भी मिल जाएगी, उसमें भी मिल जाएंगे। और सबको एक्सेस करने के लिए चाहे यूट्यूब पे देखिए, चाहे आप वेबसाइट पे देखिए या एप्लीकेशन पे देखिए, यहाँ ये कहीं पर भी Magnet Brains पे पढ़ने के लिए आपको पैसे नहीं देने हैं, ठीक है ना। आप देखिए वेबसाइट पे जाने के लिए क्या करिए, गूगल टैब पे जाइए, लिखिए magnet brains dot com, enter करेंगे, आपके सामने वेबसाइट पेज ओपन हो गया। अब आप इंग्लिश मीडियम पे गए और आपने इलेवेंथ क्लास को क्लिक किया तो इलेवेंथ क्लास के सब्जेक्ट की आपके सामने लिस्ट आ गई। अब यहाँ देखिए सारे सब्जेक्ट्स हैं, संस्कृत भी इसीलिए आ गई आपकी कि वो भी ना छूटे। भास्वती पूरी हो चुकी है, व्याकरण शुरू हो गई है, इसके बाद शाश्वती शुरू करेंगे। अब व्याकरण में हमने क्लिक किया पेज पर तो व्याकरण का पेज ओपन हो गया, इसमें संधि के 22 लेक्चर हमारे बन चुके हैं, प्रत्यय के बनते ही जा रहे हैं, तो सब आपके सामने यहाँ पर आ जाएंगे और आप किसी को भी क्लिक करेंगे आपके सामने वही वीडियो हो जाएगा ओपन। और इसमें क्या होगा, जो 22 लेक्चर को जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने 22 एक एक करके नाम के साथ में लिख के आ जाएंगे, साथ में आपको समझ में आ जाएगा कि हमने आपको क्या क्या यहाँ पे आपको कवर करवाया, कौन कौन से टॉपिक करवाए हैं, ठीक है ना। तो बढ़ते रहिए Magnet Brains के साथ में, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, और एक और हमारा स्त्री प्रत्यय है उसको भी सीखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।